Hey guys, welcome back to a new video. और आज की वीडियो एक नई कंट्री के बारे में होने वाली है। मैं इस वीडियो में एक नई कंट्री के बारे में बात करने वाला हूँ। आप लोग थंबनेल देख के समझ ही गई होंगे, finland. पहले तो मैं एक finland की आपको टॉप न्यूज़ बताने वाला हूँ जो अभी कुछ दिनों पहले आई है। Then मैं वीडियो में आगे प्रोसीड करूँगा। उससे पहले मैं अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मेरा नाम नितिन कुमार श्रीवास्तव है एंड मैं यूनिवर्सिटी ऑफ मेसिना के स्टूडेंट हूँ एंड मैं study visa and work visa पे वीडियो बनाता हूँ। अब मैं आता हूँ वीडियो के डायरेक्ट मुद्दे पे। मैं आपको बताने वाला हूँ finland की एक सबसे टॉप न्यूज़ जो अभी आई है, बहुत लेटेस्ट न्यूज़ है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को लेके एंड उनकी वीज़ा इमिग्रेशन पॉलिसी को लेके। finland ने अनाउंस किया है कि उन्हें 2030 तक 15,000 से ज़्यादा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स चाहिए, क्योंकि वहाँ पे जो यूनिवर्सिटीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा इंग्लिश कोर्स प्रोवाइड करती है। finland की एक न्यू पॉलिसी आई है कि वो 15,000 से ज़्यादा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को अपने अलाउ करने वाले हैं 2030 तक। तो ये सबसे बड़ी एक टॉप रीज़न बन गई है कि आपको क्यों finland में पढ़ना चाहिए, that why you should study in Finland. जो सेकेंड टॉप मोस्ट रीजन है कि आपको finland में क्यों पढ़ना चाहिए, सो यहाँ की अफोर्डेबल ट्यूशन फीस। जो finland में अफोर्डेबल ट्यूशन फीस है वो रेंज करती है 1000 यूरो से लेके 6000 euros per year. And the best part is that यहाँ की जो फिनिश लिविंग स्टैंडर्ड है वो काफ़ी हाई है। सो आप एक ऐसे लिविंग कंडीशन में पढ़ोगे जहाँ पे आपको एक बेटर सोसाइटी मिलेगी रहने को। And Finland one of the happiest country है वर्ल्ड की। और सबसे बड़ी बात है कि स्टूडेंट फ्रेंडली कंट्री है एंड अगर आप finland में पढ़ने आते हो तो आपको हर चीज़ में डिस्काउंट मिलेगी, चाहे वो फूड हो, ट्रांसपोर्टेशन हो। और यहाँ पे जो वर्क लाइफ बैलेंस का एक जो थ्योरी है उसको अच्छे से मेंटेन किया जाता है। सो ये सारे रीजन्स है कि क्यों finland में आपको पढ़ना चाहिए। उसके बाद मैं अगर मैं अगला रीज़न बताऊं कि आपको finland में क्यों पढ़ना चाहिए, तो finland में क्या है ना, flexible part time job opportunities मिलती हैं। अब जैसे स्टूडेंट्स अलाउड होते हैं कि वो 25 our work कर सकते हैं लीगली finland में as a part time jobs, but in vacation आप अनलिमिटेड कर सकते हो। और finland में काफ़ी अच्छी आप अर्निंग करोगे। ओके, लाइक इतना मान के चलो कि आपकी अर्निंग इतना होगी, मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि आपकी लिविंग कॉस्ट, आप हर चीज़ निकाल सकते हो वहाँ रह के। और वहाँ पे इजी पीआर ऑप्शन है अदर सेनेगन कंट्री के कंपैरिजन में। finland में आप इजीली सेटल हो सकते हो अगर आप सेटल होने के हवाले से आप यूरोप आना चाहते हो या फिर आप अब्रॉड आना चाहते हो। तो अगर मैं बात करूँ कि वहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या है, तो finland में कोई IELTS की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। finland में आप विदाउट IELTS भी एप्लीकेशन कर सकते हो। finland में आपको स्कॉलरशिप भी मिलेंगी, स्कॉलरशिप भी ऑप्शन है जो पार्शियल होती है, कुछ आपकी फीस वेव ऑफ हो जाएंगी, वो आप यूनिवर्सिटीज़ के वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हो। बट मोस्टली स्कॉलरशिप डिपेंड करती है चार फैक्टर पे। जो पहला फैक्टर होता है कि आपकी एकेडमिक परसेंटेज कितनी है आपकी प्रीवियस एजुकेशन में। कि एकेडमिक परसेंटेज के अलावा जो दूसरी चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है finland में स्कॉलरशिप लेने के लिए कि आपकी मोटिवेशनल लेटर कितनी ज़्यादा इफेक्टिव है, कितना ज़्यादा इंप्रेशन क्रिएट कर रही है in front of visa officer. आपकी जो रिकमेंडेशन सॉरी जो आपकी स्टूडेंट जो बॉडी होती है हर यूनिवर्सिटी में जो आपको स्कॉलरशिप ग्रांट करती है, उनके सामने कितना अच्छा इंप्रेशन क्रिएट हो रहा है। जो तीसरी सबसे बड़ी रीज़न है कि आपकी रिकमेंडेशन लेटर, कि आपको जिन्होंने रिकमेंड किया वो कितना इफेक्टिव है। एंड लास्ट आपका IELTS का बैंड स्कोर, आपने अगर IELTS दिया है तो। सो मैं सबको सजेस्ट करूंगा जो finland में स्कॉलरशिप पाना चाहते हैं कि आप प्लीज़ IELTS दे के आओ, कोई बड़ी बात नहीं है, IELTS easy है, जस्ट प्रिपेयर करो, दे के आओ, आपकी स्कॉलरशिप की जो चांसेस है वो बढ़ जाएगी। एंड मैं पर्सनली आपको ये भी एक छोटा सा मैं आपको अपनी एक सजेशन देता हूँ क्यों मैं बोल रहा हूँ IELTS, क्योंकि देखो यार स्कॉलरशिप मिलने का ना इम्पोर्टेंस हम जो बच्चे इटली में पढ़ते हैं उनसे अच्छा कोई नहीं जानता, हम अच्छे से जानते हैं। तो मैं चाहता हूँ आप लोगों को भी एक्सेस मिले उसका, अगर वहाँ पर भी आ रहे हो तो। अब मैं आता हूँ डायरेक्ट सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक की वीज़ा रेशियो क्या है इंडिया से। इंडिया से वीज़ा रेशियो पूरी की पूरी तरह अब 100% हो गई है स्टडी वीज़ा की। No rejection if your file is good, if your file is fair enough, if your documentation is proper, you will get your Finnish study visa. And Pakistan से भी और अदर नेबरिंग कंट्रीज जो हमारी है, बांग्लादेश, नेपाल, वहाँ से भी अच्छी इनकी रिस्पॉन्स है। तो आप आराम से, पाकिस्तान में भी एम्बेसी खुल गई है finland की, तो आप आराम से आप कर सकते हो एप्लीकेशन अगर कोई पाकिस्तानी स्टूडेंट मेरा वीडियो देख रहा है तो। अब मैं बात करूंगा जॉब्स। अगर आप finland में पढ़ने आते हो तो आप कितने पैसे कमाओगे जॉब करके। तो पहले तो वहाँ पे जो बंदे फूड डिलीवरी करते हैं वो 3000 यूरो तक कमाते हैं, 35 यूरो तक महीना के। वहाँ पे दो डिलीवरी की कंपनीज है, बोल्ट एंड फुडेरा, आप वहाँ पे काम कर सकते हो उनकी आईडी लेके। इसके अलावा आप वेयर हाउस जॉब्स कर सकते हो, वेटर की जॉब कर सकते हो और किसी सुपरमार्केट में जॉब कर सकते हो, IT companies में जॉब कर सकते हो अगर आप मास्टर्स के लिए आते हो विद सम एक्सपीरियंस। सो ये सारे जॉब ऑप्शंस वहाँ पे अवेलेबल है स्टूडेंट्स के लिए और अच्छी पे है। रीजंस में आगे बात करूँ कि कौन सी रीजन सोर्स finland को बनाती है एक perfect country for your abroad study, तो वो है कि इंग्लिश स्पीकिंग नेशन है, लोग यहाँ पे बहुत अच्छे इंग्लिश स्पीकर है, मतलब कि अच्छे परसेंटेज में बोलते हैं। And post study work permit आपको 2 साल की मिलेगी। सो आप ईजिली शेंगन जोन में आके काम कर सकते हो, पढ़ सकते हो। नाउ मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे यूनिवर्सिटी फाइंड आउट करोगे, कैसे आप finland में यूनिवर्सिटी और कोर्सेज फाइंड आउट करोगे। तो जो finland की जो गवर्नमेंट वहाँ पे जो जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उन्होंने अपनी एक पोर्टल बनाई है, study in Finland portal. Link description में आप चेक कर लो, वहाँ जाओ, वहाँ जाके आप अपनी यूनिवर्सिटी एंड कोर्स आप सेलेक्ट कर सकते हो ईजिली। एंड अब मैं आता हूँ कि आपके डॉक्यूमेंट्स या फिर क्या रिक्वायरमेंट्स हैं मार्क्स के, मैं वो सारी चीज़ें बता देता हूँ ताकि आप अपनी फिनिश स्टडी जो वीज़ा है उसके लिए फाइल कर सके, उसके लिए आप एप्लीकेशन कर सको यूनिवर्सिटीज़ में। पहले तो बैचलर और मास्टर्स दोनों के लिए 50% से ज़्यादा होने चाहिए आपके प्रीवियस एजुकेशन में। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन साथ में रखो या IELTS रखो। 2 लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लगेंगे। आपकी फिजिकल एजुकेशनल जो आपकी प्रीवियस एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स है वो अपने साथ रखो, अपने आप पासपोर्ट रखो।
एंड ये सारे चीज़ साथ रख के आप अप्लीकेशन कर दो finland के लिए। आपको तो वहाँ पे कुछ अप्लीकेशन फ़ी भी पे करना पड़ सकता है। And once you will pay all this things, उसके बाद आप finland की स्टडी वीज़ा के लिए एलिजिबल हो जाओगे। अगर मैं बात करूँ bank statement eligible I mean की एप्लीकेशन के लिए, अब मैं आता हूँ बैंक स्टेटमेंट पे कि आपको कितना बैंक स्टेटमेंट शो करना पड़ेगा। जो आपको बैंक स्टेटमेंट वीज़ा के टाइम पे शो करना पड़ेगा वो 75 यूरो से लेके 8000 यूरो होगा, ठीक है। वो एक मंथ पुराना भी चलेगा और कोई ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है कि बहुत पुराना होना चाहिए, बस आपको अपने स्पॉन्सर के अकाउंट में दिखाना है। एंड मैं टॉप फिनिश यूनिवर्सिटीज़ बता देता हूँ, टॉप finland की यूनिवर्सिटीज़ बता देता हूँ जो वहाँ पे आप, मेरी सजेशन है, पर्सनल रिकमेंडेशन है, आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। जो पहली है वो यूनिवर्सिटी ऑफ वसा, उसके बाद university of Turku, university of Aalto, LUT university, Hanken school of economics. ये सारी वहाँ की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ या फिर पर्सनली जो मुझे अच्छी लगी यूनिवर्सिटीज़, मैंने रिसर्च किया, बातें की वहाँ स्टूडेंट से, ये यूनिवर्सिटीज़ अच्छी, आप यहाँ अप्लीकेशन कर सकते हो। और बेस्ट पार्ट पता है क्या है कि finland की आप एक एप्लीकेशन फॉर्म से 6 प्रोग्राम में इनरोल कर सकते हो, ठीक है, यानी कि आपकी चांसेस ज़्यादा होंगी एक्सेप्टेंस आने का। अब मैं आपको इंटेक के बारे में बता देता हूँ। लास्टली इंटेक आपको कौन से वहाँ मिलेंगी। इंटेक वहाँ पर आपको ऑटम इंटेक मिलेंगी जो कि सितंबर इंटेक होती है, और स्प्रिंग इंटेक मिलेगी जनवरी इंटेक होती है। और जनवरी intake application is open, आप जाके खुद से अप्लीकेशन कर सकते हो या फिर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, हम आपको पूरी तरह से असिस्ट करेंगे, हेल्प करेंगे आपके एप्लीकेशन से लेके आपके फिनिश स्टडी वीज़ा तक। ना भूल गया कि आप अपने फिनिश स्टडी वीज़ा को ईजिली वर्क परमिट में कन्वर्ट करा सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। ये बहुत बड़ी वहाँ की फीचर है, ठीक है, ईजिली है, सबसे ईजी, मतलब कि आपको बस कुछ अप्लीकेशन करने, फॉर्म भरने, आपकी जो फिनिश स्टडी वीज़ा है वो वर्क वीज़ा में कन्वर्ट हो जाएगी। तो बस यही था वीडियो में, एंड I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर दो, एंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब।